हेलो जी कैसे हूं आप से हम सब को मेंने वस्ते हैं आज मैं अपको वगानी चाप की रस्पी लेके आईगो चाप को मैंने स्टिक से निकाल के छोटा-छोटा ऐसे काट लिया है अब इसको एक बड़े बरतन में डालेंगे इसमें काली मिर्ची याड़ करेंगे और साथ में नमक लगा के इसको हम थोड़ी दिर रख देंगे एक कडाई में मैंने सासों का तेल लिया इसको अच्छे से गरम करेंगे अभी तेल को गर्म करेंगे हम थोड़ी देर अच्छे से फर इसमें अभी हम चाप को डालेंगे एक एक पीस करके इसमें हम चाप को डालेंगे चाप को हम हल्का प्राम कलर करेंगे तब तक इसको फ्राइ करेंगे तेल हमारा गर्म हो गया है अच्छे से अब चाप को हम इसमें डाल देंगे, चाप को धीरी-धीरी करके दोनों साइट से अच्छी से पकाएंगे, अच्छी से हल्का ब्राउन करलर आजे तक तक हम इसको पकाएंगे, ऐसा हल्का ब्राउन करलर हम चाप का कर लेंगे, ऐसी फ्राइ कर लेंगे हम इसको, अब हम एक paste बनाएंगे काजु और बदाम का जो मैंने दो चार घंडे पहले बिगो के रखने थे गर्म पानी में अच्छे से एक mixer में डालेंगे इसका पेस्ट बनाएंगे हम अच्छे से बारीक पेस्ट बना लेंगे ऐसा पेस्ट तैयार कर लेंगे अब इसको हम एक बड़ी कटोरी में निकाल लेंगे इसको पेस्ट को अलग रख लेंगे अब हम इसको अब हम फिर से कड़ाई में थोड़ा तेल डालेंगे उसमें खड़ी मिसाल है जीरा, लसुल, दालचीन, तेज पत्ता ये सब डालेंगे हम इसमें इसको हल्का प्राउन कलर करेंगे अब इसमें हम धनिया पाउडर एड़ करेंगे धनिया पाउडर दो बड़े चमच मैंने इसमें डाला है उसको अच्छे से वाइल के साथ मिक्स करेंगे अब इसमें हम जीरा पाउडर डालेंगे उसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे एक चम्मच, हाग चम्मच नमक अड़ करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे नमक भी कुटी होई काली में चैड़ करेंगे जरजरा रखी हुई है मैंने मोटी मोटी से अब इसमें हम कसूरी मेथी डालेंगे उसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे अब हमने जो काजू और बदाम का पेस्ट बनाया था इसमें दो बड़े चम्मच दैंक के डालके अच्छे से इसमें फैंट लेंगे हम अब इस पेस्ट को भी मसाले में आड़ कर देंगे अच्छे से इसको एक बॉइल लाने तक पकाएंगे अगर ये भी हमारी तेयार होगी अभी हम इसमें चाप डाल देंगे चाप को भी थोड़ी देर तक अच्छे से पकाएंगे अच्छे से मिक्स करेंगे अब थोड़ा सा इसमें हम पानी भी याड़ कर देंगे करीबी हम कम जाद अपने हैसाब से रख सकते हैं थोड़ी देर इसको हम बाई लाने तक पकाएंगे अब इसमें हम मलाई एड़ करेंगे आप इसमें चाहे तो करीम भी एड़ कर सकते हैं मेरे पास नहीं थी मैंने मलाई डाल दी है में मलाई को भी अच्छे से मिक्स करेंगे तैयार है हमारी अपगानी चाप इसको गर्मा गर्म चपाती जब रांटे के साथ सारुप करेंगे तो बहुत ही टेस्टी लोगी में तैयार है हमारी